om shanti. आज दिनांक 17 मई 2022, प्रातः मुरली बाप दादा मधुबन। बाबा बोले, मीठे बच्चे, आधा कल्प तुमने जिस्मानी यात्राएं की, अब रूहानी यात्रा करो। घर बैठे बाप की याद में रहना, यह है वंडरफुल यात्रा। आधा कल्प तुमने जिस्मानी यात्राएं की, अब रूहानी यात्रा करो। घर बैठे बाप की याद में रहना, यह है वंडरफुल यात्रा। अर्थात 63 जन्म हम बाबा को ढूंढते हैं, पुकारते हैं, अनेक यात्राएं करते हैं, जिसमें हम देही की यात्रा करते हैं। अब बाबा आते हैं, हम बच्चों को रूहानी यात्रा सिखाते हैं, कहते हैं अब तुम्हें अपने घर जाना है जहां से तुम आए हो, तो अब उस घर को याद करो और मुझ पिता परमात्मा को याद करो, जिससे तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे और तुम ऊपर चढ़ते जाएंगे। तो बाबा कहते तुम घर बैठे यात्रा करते हो, यह है रूहानी वंडरफुल यात्रा। प्रश्न किया बाबा ने, बाप को बच्चों की किस बात पर वंडर लगता है? बाप को बच्चों की किस बात पर वंडर लगता है? उत्तर में बाबा बोले, जिस जागीर के लिए बच्चों ने आधा कल्प धक्का खाया, पुकारते रहे, हे पतित पावन आओ, वह जागीर देने वाला जब आया है तब उनका बनकर भी फारकती दे देते हैं। तो बाप को वंडर लगता है। बच्चे चलते चलते ऊंच चढ़ने के बजाय बिल्कुल नीचे गिर पड़ते हैं, यह भी कैसा वंडर है। अगला प्रश्न किया बाबा ने, किन बच्चों को बाप द्वारा बहुत अच्छी दक्षिणा मिलती है? किन बच्चों को बाप द्वारा बहुत अच्छी दक्षिणा मिलती है? उत्तर में बाबा बोले, जो बाप के रचे हुए रुद्र यज्ञ की अच्छी संभाल करते हैं और सदा श्रीमत पर चलते हैं, उन्हें बाप की बहुत अच्छी दक्षिणा मिलती है। बाबा आते हैं, रुद्र ज्ञान यज्ञ रचते हैं और हम बच्चों को रुद्र ज्ञान यज्ञ संभालने की श्रीमत देते हैं, अर्थात हमें निमित्त बनाते हैं। तो बाबा कहते, जो बच्चे सदा मेरी श्रीमत पर चलते हैं और पवित्र रहकर यज्ञ की संभाल करते हैं, वे बच्चे मुझसे बहुत अच्छी दक्षिणा पाते हैं, अर्थात स्वर्ग में राजाई प्राप्त करते हैं। गीत सुनाया बाबा ने, हमारे तीर्थ न्यारे हैं, हमारे तीर्थ न्यारे हैं। om shanti. रूहानी यात्रियों ने यह गीत सुना, तुम बच्चे हो रूहानी यात्री। वह जो यात्रा पर जाते हैं उनको कहा जाता है जिस्मानी यात्री। वह जिस्मानी यात्रा भी आधा कल्प चलती है। जन्म बाई जन्म तुम यात्राएं करते आ रहे हो। वह जिस्मानी यात्राएं करके भी लौटकर घर आ जाते हैं। वह जिस्मानी यात्राएं करके फिर भी लौट कर घर आ जाते हैं। तुम्हारी यह है रूहानी यात्रा। वह होते हैं जिस्मानी पंडे, तुम हो रूहानी पंडे। तुम पंडों का उस्ताद कौन है? बाबा पूछते, तुम पंडों का उस्ताद कौन है? निराकार परमपिता परमात्मा। उनको कहा जाता है PANDAV SENA का आदि पिता। तुम जानते हो यह देह अभिमानी थे, अभी बाप आकर देही अभिमानी बनाते हैं, आत्माओं को वापस घर ले जाने के लिए। अब तुम रूहानी यात्रा पर हो, इसमें कर्मेंद्रियों की बात नहीं रहती। यात्रा पर हमेशा पवित्र रहते हैं, फिर लौट कर आते हैं तो विकारी बन जाते हैं। यात्रा पर जाना भी गृहस्थियों को है। निवृत्ति मार्ग वास्तव में गृहस्थ धर्म से न्यारा है। यात्रा पर ले जाने वाले हमेशा ब्राह्मण होते हैं। गीत भी है, चार धाम में फेरा किया परंतु फिर भी बाप से दूर रहे। अब बाप यात्रा पर ले जाने के लिए तुमको पवित्र बनाते हैं। मुक्ति धाम, जीवन मुक्ति धाम में ले जाएंगे, फिर इस पतित दुनिया में आना ही नहीं है। वह जिस्मानी तीर्थ करके फिर लौट आते हैं, आकर गंदे धंधे करते हैं। यात्रा पर क्रोध की भी मना करते हैं। खास वह टाइम पतित नहीं बनते। चार धाम की यात्रा करने में तीन चार मास लग जाते हैं। अभी तुम जानते हो हम आत्माएं जा रही हैं। बाप का फरमान है, जितना हो सके मेरी याद में रहो।
यह है मुक्ति धाम की यात्रा। तुम वहां जा रहे हो, वहां के रहवासी हो। बाप रोज रोज कहते हैं, मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे और तुम आगे जाते जाएंगे। घर बैठे तुम यह यात्रा करते हो तो वंडरफुल यात्रा हुई ना। योग अग्नि से सब पाप कटते हैं। आधा कल्प तुमने जिस्मानी यात्रा की है। पहले अव्यभिचारी यात्रा थी, अब व्यभिचारी यात्रा हुई है। पूजा भी पहले एक शिव की ही करते हो, फिर ब्रह्मा विष्णु शंकर की, फिर लक्ष्मी नारायण आदि की। अभी तो देखो कुत्ते बिल्ली ठिक्कर बित्तर आदि सबको पूछते रहते हैं। बाप समझाते हैं, बच्चे यह सब है गुड़ियों की पूजा। shiv baba के और देवी देवताओं के ऑक्यूपेशन को जानते नहीं। गुड़ियों का ऑक्यूपेशन नहीं होता है। shiv baba के ऑक्यूपेशन को ना जानना वह जैसे पत्थर पूजा हो गई। फिर भी कुछ ना कुछ मनोकामना पूरी होती है। सतयुग में जिस्मानी यात्रा होती नहीं, वहां मंदिर आदि कहाँ से आए? यह तो है भ्रष्टाचारी दुनिया। अपने को पतित समझते हैं, तब तो पावन होने के लिए गंगा स्नान करते हैं। कुंभ के मेले का भी राज समझाया है। यह है सच्चा सच्चा संगम। गाया भी जाता है, आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला कर दिया जब सतगुरु मिले दलाल। सतगुरु पतित पावन दलाल के रूप में आकर मिलते हैं। उनको अपना शरीर तो है नहीं। इस दलाल द्वारा तुम आत्माओं को अपने साथ सगाई कराते हैं अथवा बच्चों को अपना परिचय देते हैं। बच्चे, मैं आया हूं तुमको शांति धाम यात्रा पर ले जाने, पावन दुनिया में ले जाने। बच्चे जानते हैं भारत पावन था, एक ही आदि सनातन देवी देवता धर्म था, आर्य धर्म नहीं था। आर्य और अनार्य, अगर देवताओं को आर्य कहें तो आर्य धर्म में राज्य कौन करते थे? आर्य कहा जाता है पढ़े हुए को। इस समय सब अनार्य अर्थात अनपढ़ हैं, बाप दादा को जानते ही नहीं। ऊंचे ते ऊंच है shiv baba, फिर ब्रह्मा विष्णु शंकर, फिर प्रजापिता ब्रह्मा तो जगत अंबा भी प्रजा माता ठहरी।
इन द्वारा ब्राह्मणों की रचना होती है। यह है एडॉप्टेड चिल्ड्रेन। कौन एडॉप्ट करते हैं? बाप आप पूछ रहे हैं कौन एडॉप्ट करते हैं? परम पिता परमात्मा। तुम जानते हो हम उनकी संतान हैं, परंतु बाप को भूल आर्फन बन पड़े हैं। गॉड फादर का कोई भी ऑक्यूपेशन नहीं जानते। बाप आकर फिर ऐसे को पावन बनाते हैं। बाप ही तुम बच्चों को पवित्रता की शिक्षा देते हैं। अब यहाँ जाना है, उसको याद करना है, माया घड़ी घड़ी बुला देती है। युद्ध का मैदान है ना, तुम बाप के बनते हो, माया फिर अपना बनाती है। प्रभु और माया का नाटक है। बाबा का बनकर फिर आश्चर्यवत सुनंती कथंती भागंती हो जाते हैं। माया भी बड़ी पहलवान है। यह बुद्धि योग बल की युद्ध बाप के सिवाय कोई सिखला ना सके। यह बुद्धि योग बल की युद्ध बाप के सिवाय कोई सिखला ना सके। सर्वशक्तिमान बाप से योग लगाने से ही ताकत मिलती है। तुम जानते हो अब पवित्र बन फिर वापस घर जाना है। यहाँ पार्ट बजाने के लिए यह शरीर लिया है। हमने चौरासी जन्म पूरे किए हैं। यह है पिछाड़ी का छोटा सा महान कल्याणकारी युग। तुम सब अब ज्ञान गंगाएं ज्ञान सागर से निकली हो। बाप कहते हैं बाप को याद करते रहो तो तुम्हारी आयु भी बढ़ेगी और भविष्य इक्कीस जन्मों के लिए तुम अमर बनेंगे। अकाले मृत्यु कभी नहीं होगा। समय पर आपे ही एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हो। चलते फिरते बाप की याद में रहना है। इस याद से तुम सृष्टि को पवित्र बनाते हो। बाप आए ही हैं पावन बनाने। सैंपलिंग भी उसका लगेगा जो देवता थे, अब शूद्र बने हैं और और धर्मों में भी कन्वर्ट हो गए हैं। वह सब निकलते आएंगे। सबके अपने अपने सेक्शन हैं, वहां भी सबकी अपनी अपनी रस्म है। यह आदि सनातन देवी देवता धर्म का सैंपलिंग लग रहा है। जो पहले ब्राह्मण बने थे वही आएंगे। ब्राह्मण बनने बिगर देवता बन नहीं सकते। ब्रह्मा का ना बने तो shiv baba से वर्षा पा नहीं सकते। जो देवता धर्म के हैं वह ब्राह्मण धर्म में जरूर आएंगे। अभी तुम कांटे से फूल बन रहे हो, कोई को दुख नहीं देते। सबसे बड़ा दुश्मन है रावण। पांच विकारों रूपी दुश्मन गुप्त है। आधा कल्प से सबको लड़ाकर गिराए पतित बना दिया है।
अभी बाप ने यज्ञ रचा है, बेहद के बाप ने रुद्र ज्ञान यज्ञ रचा है, जिसमें सब स्वाहा करना है। जिस घोड़े पर आत्मा विराजमान है, नाम ही है राजस्व राजाई के लिए रुद्र ज्ञान यज्ञ। कितना बड़ा यज्ञ रचा है स्वर्ग की स्थापना के लिए। जानते हो अब यह दुनिया ट्रांसफर होनी है। दिल में नशा रहता है। बाबा ने यज्ञ रचा है, इनको अच्छी रीति संभालना है। जो श्रीमत पर चलेंगे उनको बहुत अच्छी दक्षिणा मिलेगी। यज्ञ की अच्छी संभाल करते हो तो तुम विश्व का मालिक बनते हो। जिस जागीर के लिए तुमने आधा कल्प धक्का खाया है, बाप आते हैं देने, तो ऐसे बाप को फिर फारगती दे देते हैं। बाप वंडर खाते हैं। सजनियां गाती थीं आप पर बलिहार जाऊं, अब आया हूं तो तुम मेरे बनकर फिर फारकती दे देते। वह फिर ऊंच चढ़ने के बदले नीचे गिर पड़ते हैं। चढ़े तो चाखे बैकुंठ रस, गिरे तो चखना चूर। फर्क तो है ना, कहाँ प्राइम मिनिस्टर आदि और कहाँ गरीब भील लोग। तो अब पुरुषार्थ कर बाप से राजाई लेनी चाहिए। यह है रुद्र ज्ञान यज्ञ। इसमें नाम कृष्ण का डाल दिया है। भक्ति मार्ग के लिए यह सब चीजें शास्त्र आदि बने हुए हैं। भगवान तो एक ही है, जिनको पतित पावन कहा जाता है। शांति धाम और सुख धाम में कोई भी पुकारते नहीं, तो बच्चों को पूरा नशा चढ़ना चाहिए। यह है रुद्र ज्ञान यज्ञ। इनके बाद कोई यज्ञ नहीं रचा जाता। वह जिस्मानी यज्ञ रचते हैं आफतों को मिटाने के लिए। बाप कितनी बड़ी, बाप कितनी बड़ी आधा कल्प के लिए आफतें मिटाते हैं, यह कोई साधु संत नहीं जानते। मुख्य गीता माता जो भगवान ने गाई, उसमें नाम कृष्ण का डाल दिया है। तो अब मनुष्यों को सावधान करना है, क्योंकि उन्हों का बुद्धि योग कृष्ण से जुड़ गया है। कृष्ण तो ऐसे नहीं कहते मन मना भव मुझे याद करो तो साथ ले जाऊंगा। यह बाप बैठ लायक, यह बाप बैठ यहाँ लायक बनाते हैं, सांवरे से गोरा बनाते हैं। तुम श्याम बन गए थे, बाबा फिर सुंदर स्वर्ग के लायक बनाते हैं। चलते फिरते बुद्धि में बाबा को याद करना है। बस यह अवस्था जम जाए तो तुम्हारा कितना बेड़ा पार हो जाए। हेल्थ वेल्थ हैप्पीनेस, बाबा से तुमको इतना वर्षा, बाबा से तुम इतना वर्षा लेते हो तो ऐसे बाप को कितना याद कर उनकी शिक्षा पर चलना चाहिए। कांटों को फूल बनाना है। अभी तुम फूल बन रहे हो, यह बगीचा है। अभी है फॉरेस्ट ऑफ थार्नस। अकासुर बकासुर, यह संगम के नाम है। उद्धार तो सबका होना है। जो जितना पढ़ेंगे पढ़ाएंगे, श्रीमत पर चलते रहेंगे, बाप से 21 पीढ़ी का वर्षा पाएंगे। तुम सदा सुखी बन जाएंगे। अभी तुम्हारी 100% चढ़ती कला है, फिर कलाएं कम होती जाती हैं। इस समय कलाएं बिल्कुल खत्म हो गई हैं। गाते भी हैं, मैं निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं। बाप को रहमदिल कहते हैं ना। कल्प कल्प संगम पर आते हैं। भारत स्वर्ग होगा तो सब सुखी हो जाएंगे। अभी बच्चों को श्रीमत पर चलना है, आसुरी मत पर नहीं। बाप कहते हैं मेरी सबसे जास्ती ग्लानि करते हैं, या तो कहते हैं नाम रूप से न्यारा, या तो फिर कण कण में कह देते हैं। यह सब ड्रामा में नूंद है। तुम अब त्रिकालदर्शी बने हो और बाप को जान बाप से वर्षा ले रहे हो। अभी तो खूने नायक खेल होना है। नायक सब आफतें आएंगी, कितने मरेंगे। भक्ति मार्ग में तो कितने देवी देवताओं के चित्र बनाते हैं, खर्चा करते हैं, देवियां बनाकर पूजा कर फिर डुबो देते हैं। तो गुड़ियों की पूजा हुई ना। काली का कैसा चित्र बनाते हैं, ऐसे कोई मनुष्य थोड़े ही होते हैं। तुम यहाँ बैठे हो तो यात्रा पर हो, ट्रेन पर बैठे भी रूहानी यात्रा पर हो, बुद्धि यात्रा पर लगी हुई है। अगर बुद्धि योग लगा हुआ नहीं है तो वह टाइम वेस्ट हो जाता है। बाप कहते हैं टाइम वेस्ट नहीं करना, तुम्हारा टाइम बहुत वैल्यूबल है। सेकेंड भी कमाई बिगर छोड़ो नहीं। बाप तो फुल पुरुषार्थ कराते हैं। बाबा ने विश्व को स्वर्ग बनाने के लिए यह यज्ञ रचा है। बाबा बाबा करते रहना है तो बेड़ा पार होगा। हम ब्राह्मण हैं, हमारे ऊपर बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। बाप कहते हैं, हे बच्चे आत्म अभिमानी बनो, मनसा वाचा कर्मणा किसी को दुख नहीं देना।
बहुत मीठे बनो, क्रोध से बड़ी डिसर्विस कर लेते हो। संपूर्ण तो कोई बने नहीं है, भूत बड़े खराब हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा बोले, यह टाइम बहुत वैल्यूबल है, इसलिए एक सेकंड भी इसे कमाई बिगर नहीं छोड़ना है। आत्म अभिमानी रहने का पुरुषार्थ करना है। यह टाइम बहुत वैल्यूबल है, इसलिए एक सेकंड भी इसे कमाई बिगर नहीं छोड़ना है। आत्म अभिमानी रहने का पुरुषार्थ करना है। दूसरा पॉइंट बाबा बोले, चलते फिरते बाप को याद कर अपनी अवस्था जमानी है, बहुत मीठा बनना है, किसी को भी दुख नहीं देना है। चलते फिरते बाप को याद कर अपनी अवस्था जमानी है, बहुत मीठा बनना है, किसी को भी दुख नहीं देना है। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा बोले, यथार्थ विधि द्वारा व्यर्थ को समाप्त कर नंबर वन लेने वाले परमात्म सिद्धि स्वरूप भव। यथार्थ विधि द्वारा व्यर्थ को समाप्त कर नंबर वन लेने वाले परमात्म सिद्धि स्वरूप भव। डिटेल में बाबा बोले, जैसे रोशनी से अंधकार स्वतः खत्म हो जाता है, ऐसे समय संकल्प श्वास को सफल करने से व्यर्थ स्वतः समाप्त हो जाता है, क्योंकि सफल करने का अर्थ है श्रेष्ठ तरफ लगाना। तो श्रेष्ठ तरफ लगाने वाले व्यर्थ पर विन कर नंबर वन लेते हैं, उन्हें व्यर्थ को स्टॉप करने की सिद्धि प्राप्त हो जाती है। यही परमात्म सिद्धि है। वह रिद्धि सिद्धि वाले अल्पकाल का चमत्कार दिखाते हैं और आप यथार्थ विधि द्वारा परमात्म सिद्धि को प्राप्त करते हो। स्लोगन में बाबा बोले, अपकारी पर भी उपकार करने वाला ही ज्ञानी तू आत्मा है। अपकारी पर उपकार करने वाला ही ज्ञानी तू आत्मा है। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।